F V R submitted क्या है, fvr submitted का क्या मतलब है? तो दोस्तों, काफ़ी दिन से मेरे साथी जो हैं वो कमेंट करके बार बार एक ही चीज़ पूछ रहे हैं, क्योंकि जब वो फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उन्हें एक स्टेटस दिखाई देता है fvr submitted. सबसे पहले मैं आपको बता दूं fvr submitted का मतलब क्या होता है। एफ वी आर यानी field verification report. F V R field verification report कौन रिपोर्ट करता है, वो है हमारे बी एल ओ साथी। तो जब भी कोई मतदाता अपने फॉर्म को करेक्ट करवाने के लिए या फिर नाम जुड़वाने के लिए या फिर शिफ्ट करवाने के लिए किसी भी काम के लिए अगर फॉर्म अप्लाई करते हैं तो सबसे पहली स्टेज यही होती है, वो फॉर्म बी एल ओ साथी उस पर अपनी रिपोर्ट लिखते हैं। और रिपोर्ट लिखने के बाद जब वो सबमिट करते हैं तो हमारे साथी जो मतदाता हैं उनको मतदाता पोर्टल पे, वोटर हेल्पलाइन ऐप पे, जहाँ पे भी वो स्टेटस चेक करते हैं तो उनको F V R submitted green tick दिखाई देता है। इसका मतलब बी एल ओ साथी ने रिपोर्ट कर दी है। अब रिपोर्ट में क्या लिखा है वो मतदाता को नहीं पता चलता, वो केवल देख सकते हैं कि उन्होंने रिपोर्ट कर दी, वहाँ पे पेंडिंग नहीं है। अब उस रिपोर्ट में हो सकता है कि आपके फॉर्म की कोई कमी के बारे में बताया हो, उसे एक्सेप्ट करने के बारे में लिखा हो या फिर रिजेक्ट करने के बारे में लिखा हो। तो fvr submitted मतलब आपके फॉर्म पे बी एल ओ ने रिपोर्ट कर दी है। आप इसे ऐसा कभी ना माने कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है, क्योंकि वो कभी-कभी रिजेक्ट भी होता है। बी एल ओ अगर कॉन्टेक्ट करता है आपसे, वेरीफाई करता है आपके डॉक्यूमेंट्स, या फिर मतदाता उस पार्ट का नहीं है, किसी भी केस में अगर वो रिजेक्ट कर देता है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाता है। अब कुछ साथी ये भी पूछ रहे हैं कि fvr submitted नहीं हुआ, डायरेक्ट मेरा ही रोल अपडेट हो गया, तो अब क्या हुआ, क्या fvr submitted करवाना पड़ेगा? देखिए, कुछ फॉर्म जैसे अगर आपको अपना मोबाइल नंबर अपने voter id card में अपडेट करवाना है तो आप वोटर्स पोर्टल से डायरेक्ट अपडेट कर सकते हैं। आपका फॉर्म fvr submitted या फील्ड में जाता ही नहीं है। जैसे ही आपने फॉर्म सबमिट किया, उधर से आपके voter id card में आपके मोबाइल नंबर अपडेट हो गई। जब आप स्टेटस चेक करते हैं तो उसमें केवल एक ही स्टेटस दिखाता है और वो है ई रोल अपडेटेड। इसका मतलब है आपके मोबाइल नंबर अपडेट हो चुके हैं। तुरंत बाद ही आप अपना voter id card डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो एक सिंपल सी प्रोसेस है, voter id card डाउनलोड करना, मोबाइल नंबर अपडेट करना। इसका वीडियो भी मैंने पहले ही डाल रखा है चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो आई थिंक जो भी मेरे साथी हैं जिनको नहीं पता कि fvr submitted kya hota hai, वो अब क्लियर हो चुका होगा। अगर मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए और दूसरे साथियों के साथ इसे शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहें आपका अपना favourite channel election guide. Bye bye.